Hello guys, welcome back to another video. आज हम बात करेंगे sharing setup के ऊपर, किस तरह यह आपको बनाना चाहिए और इसका परफेक्ट वे क्या है। हर किसी बंदे का अपना अपना ये परफेक्ट वे हो सकता है, लेकिन मैं इसमें आपको सिर्फ एक आइडिया दूंगा कि आप किस तरह इसको बना सकते हो। तो अपने हिसाब से आप उसको मॉडिफाई करके जो आपके लिए परफेक्ट वे होगा उस तरह से आप इसको बना लीजिएगा। और इसमें कुछ मैं आपको टिप्स दूंगा जिसमें आपकी आईडीज़ जो है वो कंटिन्यूस ब्लॉक ना हो। जैसे हम शेयरिंग देते हैं तो आईडी जो है ब्लॉक हो जाती है, जिससे आपको लॉस होता है। और साथ के साथ अपना sharing setup भी आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। तो ये सब कुछ जो है आज की वीडियो में होने वाला है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसी तरह की कमाल की वीडियोज लगातार आती रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और चलते हैं वीडियो की तरफ। तो चलिए अभी हम बात कर लेते हैं कि आज हम किस किस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे और इसमें क्या क्या हम करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे, दो तरह के पीपल होते हैं, ये दो तरह के लोग होते हैं जो डिसाइड करके चलते हैं कि उन्हें किस सेगमेंट पे काम करना है, और दूसरे होते हैं जो किसी भी सेगमेंट पे काम करने के लिए तैयार रहते हैं। इसके फ़ायदे और नुकसान क्या है वो आगे चल के इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे, और किस तरह से आपको काम करना चाहिए वो भी हम बताएंगे। और सेकंड जो दिक्कत आती है वो होता है कि सौ दो सौ आईडीज़ कहाँ से ले। एक आईडी जो है वो बीस रुपये की भी मिले, जब सौ आईडी लेने में आपके सामने ही है कि कितना पैसा लग जाएगा। तो फ्री में कैसे लेनी है वो भी मैं आपको बताऊंगा, और इसका भी क्या बेस्ट वे है वो भी हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। और लास्ट में जो है हमारा जो आज का मेन टॉपिक है sharing setup, तो वो कैसे बनाना है उसके बारे में भी आपको डिटेल में बताया जाएगा। तो बस वीडियो पे जो है वो बने रहिए। लेकिन गाइस ये दो, अगर आप अब बोलोगे कि ये जो मेन बात है वो तो एंड में है, ये ऊपर दो क्या है, तो चलिए हम सबसे पहले बात कर लेते हैं टू टाइप्स ऑफ पीपल। तो गाइस सबसे पहले जो है हम बात करेंगे कि दो तरह होते हैं बंदे, जो एक को तो पता होता है कि किस सेगमेंट पे उनके काम करना है, जैसे कि गेमिंग या फिर मूवीज़ या फिर सीरियल, या फिर उनको काम करना होता है किसी प्रीमियम कंटेंट के ऊपर, जैसे कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई या फिर फुटबॉल या फिर A S M R eating, ऐसी बहुत सारी जो है कंटेंट आगे चलता रहता है। तो पहली तरह के पीपल होते हैं उनको पता होता है कि किस तरह का उन काम करना है और किस तरह से जो है उनको पैसे कमाने हैं। तो उस प्रकार से उनको जो पता होता है कि उनको किसके ग्रुप चाहिए। जिसको गेमिंग के ग्रुप चाहिए तो उनके जो है जैसे गेमिंग, सब आप किसी को पता है कि उसको गेमिंग पे काम करना है, तो जब उसको गेमिंग पे काम करना है तो उसको एक ही तरह का सेटअप बनाना पड़ेगा और सिर्फ उसको कुछ आईडीज़ चाहिए होंगी और कुछ ही ग्रुप्स चाहिए होंगे। तो जो होते हैं कि बहुत सारे सेगमेंट पे काम करना चाहते हैं, मूवीज़, सीरियल और इन सब पे जो है एक बार में काम करना चाहते हैं, तो उनको जो है वो बहुत सारी आईडीज़ लगती हैं और उतना ही बड़ा जो है उनका सेटअप बनता है, जो कि आगे जाके उन्हें नुकसान देता है। तो मेरे ख्याल से सबसे पहले तो आपको डिसाइड कर लेना चाहिए कि आपको किस सेगमेंट के ऊपर काम करना है। जिस सेगमेंट के ऊपर काम करना है उसी के आगे चल के आपको ग्रुप्स फाइंड करने चाहिए और उसी को जो है ओपन ऑटो अप्रूवल ग्रुप्स लेने चाहिए। अगर आपके पास बजट है तो आप रेंटेड ग्रुप भी ले सकते हैं, नहीं है तो फ्री की लिस्ट गाइज मैं आपको ऑलरेडी अपनी वीडियोज़ में बहुत बार दे चुका हूँ। इतनी सारी लिस्ट पड़ी हुई है, अगर आप नीचे जाके डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो मैं डाल भी दूंगा वीडियोज़, वहाँ से जाके आप लिस्ट जो है उठा सकते हो। तो सबसे पहले जब आप डिसाइड कर लेते हैं कि किस तरह का काम करना है, तो उसके बाद जो है आपको सेकंड नंबर पे आती है आईडीज़, कि आईडीज़ अब हम कहाँ से लें। तो आईडीज़ आपको कहाँ से लेनी है, आईडीज़ लेने के दो तरीके हैं गाइज। सबसे पहले है परचेज करना है या बाय कर लेना है आपको, या फिर होता है क्लोनिंग। अब इनमें से कौन सा बेस्ट वे है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लेता हूँ। सो गाइज अगर आप बाय करेंगे तो दस या बीस रुपए की एक आईडी आती है। अगर आपको सौ आईडीज़ चाहिए तो हज़ार रुपये की आईडीज़ आ जाएंगी। अगर आपको क्लोनिंग करनी है तो फ्री में आईडीज़ आपको निकल जाएंगी, लेकिन उसके लिए बहुत मेहनत लगती है। कई बार जो है आपको क्लोनिंग करने में टाइम लगता है, एक बार में जो है सात आठ आईडीज़ आती हैं बस। सात आठ आईडीज़ आने के बाद जो है आपको फिर से बार बार करना पड़ेगा और इस तरह से आप जो है अपना सेटअप बना सकते हो। अगर आपको इसके ऊपर भी एक पर्टिकुलर वीडियो चाहिए तो आपको वो जो है मेंबरशिप के द्वारा मिलेगी। मेंबरशिप में जो है मैं आपको बता दूंगा कि कैसे क्लोनिंग करते हैं और कैसे चल रहा है सब कुछ, उसकी एक वीडियो जो है कल तक आ जाएगी। तो अगर आपको इस पर जानकारी चाहिए तो मेंबरशिप लेके जल्दी से प्राइवेट वीडियोज़ को ज्वाइन कर लीजिए। और उसके बाद अगर जब हम समझ लीजिए सौ आईडीज़ ले ली तो अब हमें सेटअप कैसे करना है उसकी अब हम बात करेंगे। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि कैसे सेटअप करना है। इस तरह से आपको क्रोम की जो प्रोफाइल है वो जनरेट कर लेनी है। जैसे दस यहाँ पे है, देखिए वन पॉइंट वन में पंद्रह आईडीज़ इसमें है। इस तरह से आपको जो है सेटअप कर लेना है। और उसके बाद आपको उसमें अपनी फेसबुक आईडी लॉगिन करनी है। जैसे कि मैं आपको यहाँ लॉगिन करके दिखा रहा हूँ, मेरी ऑलरेडी लॉगिन है, ये मेरा सेटअप बना हुआ है। तब जब यहाँ पे आपकी आईडी लॉगिन होगी तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे लॉगिन है, तो ये आपको यहाँ पे अपनी जिस भी पर्टिकुलर सेगमेंट पे आपको काम करना है उसके ऑटो अप्रूवल ग्रुप्स निकाल के जो है आपको यहाँ पे ज्वाइन कर लेने हैं। मैं आपको आगे आगे दिखाता भी रहूँगा। देखिए उस जैसे कि अभी यहाँ पे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, बार बार मैं आपके सामने खोल के दिखा रहा हूँ। फेसबुक आईडीज़ मेरी जो लॉगिन है और यहाँ पे जो है मैंने ग्रुप्स भी ज्वाइन किए हुए हैं। तो इस प्रकार से आप बना सकते हो जितने भी आपको चाहिए। इस one point one, two point one, three point one का क्या मतलब है? देखिए इसका मतलब ये है कि एक आईडी से जो है हमें सिर्फ चार ग्रुप्स ज्वाइन करने हैं।
चार ग्रुप्स ज्वाइन करने हैं और जो वन पॉइंट वन में है पूरी पंद्रह आईडीज़ हैं। इस तरह से आप कितनी भी रख सकते हो, बीस रख सकते हो, पच्चीस रख सकते हो, तीस रख सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। चार ग्रुप्स हो गए, अगर पंद्रह है तो साठ ग्रुप आपके हो गए, तो साठ शेयर जो है आपके एक दिन के हो गए। जो आज one point one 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 वाले से शेयर किए थे वो हम नेक्स्ट डे नहीं करेंगे। उसके बाद हम टू पॉइंट वन से शुरू करेंगे, पंद्रह वो हो गए, साठ शेयर उससे सेकेंड डे हम कर देंगे। जो उसके बाद थ्री पॉइंट वन है उससे हम थर्ड डे करेंगे और जो आपका फोर्थ है उससे हम उससे करेंगे। तो इस तरह से जो है पंद्रह पंद्रह के मैंने जो चार सेट बना रखे हैं आईडीज़ के, एक दिन से मैं पंद्रह आईडीज़ से ही शेयर करता हूँ, नेक्स्ट डे पंद्रह से, नेक्स्ट डे पंद्रह से, जिससे कि आईडी लॉक नहीं होती। ये कम से कम भी मेरी दिसंबर की आईडीज़ हैं, दिसंबर को मैंने क्लोन करके रखी हुई हैं। अभी भी देखिए इतने में इसमें ग्रुप ज्वाइन है, सब कुछ ज्वाइन है। मैं तीसरे दिन इससे शेयर करता हूँ, चौथे दिन फिर अगले इससे शेयर करता हूँ। जैसे ये आईडीज़ है, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। इस प्रकार से जो आईडीज़ है वो लंबा टिकती है और इस तरह से आप जो है अपना शेयरिंग सेटअप बना सकते हो, जो कि बहुत ईजी है। और इस तरह का शेयरिंग सेटअप जब आप बनाओगे तो आपको जो व्यूज़ है वो भी आएंगे, लेकिन जो शर्त ये है कि आपका जो कंटेंट है और जो ग्रुप्स है वो सेम तरह के होने चाहिए, तभी तो आपको जो है व्यूज़ आएंगे। तो इस तरह से मैंने देखिए आपके सामने बना रखे हैं, यहाँ से ज्वाइन मैंने कर रखे हैं, जैसे आप यहाँ पे अभी देख ही पा रहे हो। तो गाइस अगर आप एक दिन में समझ लीजिए आपने पंद्रह या चालीस आईडीज़ एक दिन में ही शेयर कर दी, अगर चालीस आईडीज़ से आपने एक दिन में ही शेयर कर दिया, दोबारा अगले दिन फिर उसी चालीस आईडी से किया, तो वो ज़्यादा देर आईडीज़ नहीं चलेंगी। वो एक दो तीन या चार पाँच दिन के बाद जो है वो आईडीज़ डिसेबल मार जाएंगी और आपका लॉस होगा और आपको दोबारा आईडीज़ परचेज़ करनी पड़ेगी या क्लोनिंग करके निकालनी पड़ेगी। तो अगर आपको लॉन्ग वर्क करना है, कैसे करना है, तो वो मैंने आपको बता दिया है, जिसका बेस्ट एग्जांपल मैंने आपको दिखा दिया है। मेरा कुछ ज़्यादा बड़ा सेटअप नहीं है, सिर्फ सत्तर अस्सी आईडीज़ का कुछ सेटअप है। ये एक सेटअप है जिसमें कि मैं सीरियल पे काम करता हूँ। ये सिर्फ सीरियल का सेटअप मैंने आप लोगों को बताया है। इस इसके अलावा प्रीमियम का भी इस तरह से एक सेटअप मैंने बना रखा है जो कि मेरे पीसी में है। इसी तरह से मैंने अलग डब्ल्यू डब्ल्यू ई का भी सेटअप बना रखा है। हर एक में मैंने सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी आईडीज़ का सेटअप जो है बना रखा है। इस तरह से आप अपना अलग अलग सेटअप बना सकते हो। तो गाइज़ ये था आपके सेटअप शेयरिंग के ऊपर एक वीडियो, जो कि मेरे को लगता है आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।